नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मन्मिंदर और मेरे चैनल अमीज स्पीक्स पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है क्वीन एलिजाबेट के बार ब्रिटेन में सब कुछ बदल जाएगा अपने आएसी प्रता नहीं है लेकिन ब्रिटेन में ये प्रता है शाही लाइफस्टाल, शाही रुत्बा, सब कुछ शाही, ये सब रहेगा लेकिन बदलेगा तो वो जिसमें क्वीन एलिजाबेट की छलक दिखाई देती है ब्रिटेन का ऐसा ही नियम है, शाही परिवार का ऐसा ही असूल है लेकिन ब्रिटेन के असूल नियम की बात आज में आपसे क्यों कर रहे हूँ क्योंकि ब्रिटेन की महराने अलिजबेट देती है इस दुनिया में नहीं रही शाहने साल की उमर में उन्होंने आखरी सास ली क्वीन अलिजबेट ने साथ दसकों तक ब्रिटेन बेराज किया और अब उनके दिजबेन के बाद प्रिंस चाथ इन नई राजा बन चुके हैं तमाम सरी शक्तियां अधिकारों ने मिल चुके हैं इसके अलावा भी महरानी के दिजबआट ब्रिटेन में काफी कुछ बदल जाएगा काफी कुछ बदलने वाला है Queen के निधन के बाद Britain के तमाम institutions के नाम बदलने होंगे इसके अलावा राष्ट मंडलों में भी संस्थानों के नाम बदले जाएंगे इसी बीच Britain की मुद्रा और तमाम उनके जो ब्रतीक चिन्द है उनको भी बदला जाएगा इनमें ने राजा का नाम डाला जाएगा मैं आपको बता दू कि currency बदलने में करीब करीब दो साल का वक्त लग सकता है हलाकि चीज़े काफी high-tech हो चुकी है और हो सकता है कुछ समय कम भी लगे लेकिन currency के बदलाव में इतना समय लग सकता है कुल मिलाके जिन चीज़ों में भी महरानी अलेजेबित दितिये की जहलक दिखाई देती है उनकी पिक्चर दिखाई देती है उन सभी को बदल दिया जाएगा देश के कई जंडे भी शामिलेस में सेना policy भाग इन जंडों का इस्तेमाल होता है जैसे अपने भरत में भी अलग लग उनके लोगोस रहते हैं उसमें उस चीज़े भागारतियता को दर्शाती है लेकिन कुछ भी बदलाव आeurs लेकिन ब्रिटेन में इन जंडों इन लोगों का भी बदलाव उनमें होगा और यही लेकिन महाना जा रहा है तक Queen शब्द का इस्तेमाल होता था, वह अब King शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा, और Britain के जिन लोगों को मिलने वाले पासवोर्ड जो उनके पासवोर्ड रहते हैं उसमें भी बद्लाव होगा, पहले जहां पे Queen के नाम जारी किया जाता था, अब इसे King के नाम से जारी किय जाएगा, ठीक ऐसा ही एक टेक्स ऑस्टेलिया, कनाडा और New Zealand के पासवोर्ड में भी इस्तेमाल किया जाता है, इसके अलावा और भी बहुत कुछ बदलने वाला है, ट्रेजरी और जो सीमा शुलक हैं, उत्पास शुलक हैं, इन सब के नाम बदले जाएंगे, और सेना में नए रंग रूट अब नानी के शिलिंग को साइन अप करने, रैंक में एक बार नानी के नेमों का पालन करने या महा महीम के किसी भी जहाज पर चड़ने के लिए सिम्बॉलिक रूप से नहीं लेंगे, वकिंगम पैलेस के बाहर तमाम सेना तैनात रहती है, और तैनात किंग्स कॉंसल हुआ करते थे, अब वो किंग्स कॉंसल हो जाएंगे, दोस्तों ये अपने अपने देश की प्रता होती है, और इस प्रता को हर देश मानता है, जो भी उसके देश की प्रता होती है, उसको हर कोई मानता है, और ये नियम होता है हर देश का, तो ब्रिटेन का यह नियम है इस तरीके से वहां भी कुछ बदलाव होने जा रहे हैं जो मैंने आप से शेर किये अब मैं आती हूँ अपनी बात पे आप मेरे चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको पसं सिमा शुल्क है और कई लोगोज हैं सिम्बोलिक चीजें जिसमें की जगाप क्वीन्स की जगाप की गो जाएगा तो दोस्तों यह काफी जानकारी परक्ट वीडियो है आप इसे अपने दोस्तों में ज़रू शेर कीजिएगा और अपना कमेंट करना मेरे कमेंट सेक्शन मे ना बूलें फिलाल इतना ही दोस्तों मैं आपसे फिर मिलूंगी किसी और जानकारी के साथ तब तक आप अपना और अपनों का ख्याल लखिए खुश रहिए स्वस्त रहिए जैहिन जय भारत